असन भी था लोगों में पूरी तोर पर काल करने की छमता भी शुकला जी ज़र सुन लीजिए शाहिद भाई जी प्लीज कॉंटिनियू जी ये कह रहा हूँ कि उन्नती तो उस वक्ती बर्बादी जरू ही थी ये जो मंडल और मंदिर की राजनीती है इसने उत्तर परदेश को बर्बाद किया है भाईत्पा का पूरा पूरा हिस्सेदारी है उत्तर परदेश को बर्बाद करने में और यहां पे पहुचाने में उत तपाबसपा के गड़े मुदे उखाद रहते शाइद भाई तो बड़ा मजा आया मैंने कहा था ना कि वाप के वारे बोलेंगे तब आप नहीं कहेंगे कि सही बोल रहें दिखकत दिखकत यूपी की यही है दिखकत देश कराल जेताओं की यही है देखे हम मंदिर के मुद्दे पर आज भी कायम हैं और यह मान करके तो पर अपना कोई वर्जन नहीं देता है तब तक हम कुछ कह नहीं सकते हैं लेकिन हमने एक छोटा मंदिर ही बना दिया अचली ठीक बार है मुद्दा हमाराज कहीं नहीं है मुद्दा मैं सिर्फ पूछ रहा हूं कि आखिरकार गोविंद भाई उत्तर प्रदेश में राजनेता क्या दलगत राजनीती से उपर उठकर कभी काम नहीं करेंगे प्रदेश की विकास के लिए क्या हम विकास के नाम का जुम्जना बनाएंगे काम का जिकर कर जिकर की फिकर कर लेकिन काम न कर ऐसे कैसे बनेगा भाई काम उत्तरप्रदेश में हाल में जिस तरह के सत्ता परीवर्तन हो रहे हैं उनमें बार-बार यही चीज़ देखने को मिलती है जो आपने कहा कि काम का जिक्र होता है जब एक डल विपक्ष में होता है तो उसको बहुत कुछ बुरा दिखता है और जब वो कुरसी में बैढ़ जाता है तो उसको वो सब चीजें दिखनी बंद हो जाती है और जैसा साहिद सिद्धी ने भी कहा कि जब मायवती सत्ता में थी तो ये बात समाजवादी पार्टी कह रही है और मायवती का जो ये आरोप लगाने का जो सिलसिला है मुझे लगता है वो बहुत सोच समझ कर उस एक तरह से रणनी तिक पहल उन्होंने की है उत्तर प्रदेश में कि अगली बार जो लोगसभा का चुनाव होगा उस लोगसभा के चुनाव के नजरिये वही एक मातर S.C. प अरे भाई तो आपकी बस्वा भी तो कॉंग्रेस के हाथ के साथ खड़ी हो गई ना उत्तर प्रदेश में बीजेपी उनके लिए बड़ी चुनावती नहीं बन सकती और वो बड़ी चुनावती के तोर पर समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस को देखती है और इसलिए आज ही से नहीं उन्होंने नॉक्टूबर को जब अपनी रैली की थी उस रैली पे भ है हमला समाजवादी पार्टी अमिताब जी लक्षे साफ था कि हमला कॉंग्रेस पर भी करेंगे हमला सपा पर भी करेंगे बीजेपी पर भी करेंगे नेताओं का लक्ष ये क्यों नहीं होता कि हम उस प्रदेश में जब सत्ता में आएंगे तो प्रदेश का विकास करेंगे प्रदेश लगातार घाटे में हैं। दिकास दर लगातार निगेटिव आ रही है। का सम्मान नहीं करने हैं तो पहले तो एक बात बहुत इमानदारी से सब को समझनी चाहिए जो भी लोग राजिनीति में हैं कि आगर आपको सत्ता चलाने का वारंट मिला जनता से अधिकार पत्र मिला तो यह पार्किंग का ठेका नहीं कि साल भर चाहूं जाहां पार्किंग कर यह आपको जनता की सेवा करने का आवसर मिला इसके समानांतर बेपक्षी दलों को आप से सवाल कुछ ने कहा कहा सिल है विधान सभा के भीतर और बाहर दोनों जगा यह कोई ऐसा निर्वाध अधिकार पत्र नहीं है कि पांच जाल आप कुछ नहीं बोलेंगे अगर आप ब को भी देता है वो तरक लोगतंत्र संसदी लोगतंत्र की मूल भावना की विरुद्ध है यह तरक स्विकारी नहीं हो सकता कि जनता को हक है बपर्ष को हाक है मीडिया को हक है अपनी बात कहिने का हुजूर्ष पांच साल अगर चुप्चाप आपको दे दे और अगली बार 5 साल भाईया जी को दे दे तो उत्तरपदेश तो बूरा हो जाएगा और कोई आवाज नहीं उठाए यह नहीं है क्या हुआ कल्यान सिंग की सरकार में क्या हुआ गोविंद बलब पंत की सरकार में उसको जाने दीजिए बीर बाहदुर की सरकार में और श्रीपति मिश्रा की सर सरकार में हम बात करें आज की आज की सरकार से बड़ी अपिक्षाइं थी विदेशी अकबारों ने भी बहुत अच्छी टिपणिया लिखी थी अकले जी ने देश में किसी अकबार को इंट्रिव्यू ने दिया लेकिन एक विदेशी अकबार को उन्हों ने इंट्रिव्यू दिया और उसमें अपनी प्राइटीज बताई तो अकबार ने बहुत संबान पूर्वक चापा और प्रदेश को भी आपक्षाएं थी इसलिए जब कांति रत पर एक नौजवान चेहरा दिखा जो लगा के सपा के मूल परंपरागत चाल चेहरे और चरित्र से अलग है तो लो तो कितनी सीट आती है शाहिद सिदीकी को पता है श्योपरसाद जी को पता है तो यह परिणाम आया जब सबने बोट किया कि अक्रोश लाइब तो आपकी सरकार आई 225 की सरकार आई वरना उत्तर पदेश इतना खंड खंड विभाजी था है सामाधी की स्तरों पर कि 225 मिलना बहुत मुश्किल काम है जब आपकी सरकार आगे तो आपके आपके फ्राइम भी थी मैं दो बातों का जिक्र करूंगा मै कभी आलुचना के लिए आलुचना नहीं करता मैं यह नहीं कहूंगा कि पुल क्यों नहीं बने बिजली घर क्यों नहीं स्थापित हो गए दस महीने में ना तो पुल बनता है ना बिजली घर बनता है यह भी ठीक है मैं स्थित दो बाते कहूंगा सत्ता का इकवाल नहीं दि लिखता है। समाजवादी पार्टी के सवसे तागतवर मंत्री उत्रपदेश में। मुलाइम सिंग जी के सगे छोटे भाई और अखिलेश के चाचा। शुपाल जी ने कहा कि आईएस अगर सुधर जाएं तो रिजल्ट आए। आईएस भिगड़े हुए हैं दस महिने से आप क्या कर रहे हैं। आप आईएस के बॉस हैं। आप उनकी CR लिखते हो यह शुपाल यादव की CR उनका सेकेटरी लिखता है। कौन है बॉस। हमने शुपाल नहीं दिख रहा अपराध भरी मात्रा में हो रहे हैं। खास तोरपर महिलाएं अशुरक्षा का भाव उनकी अंदर गहरा है। यह बात मायावती कहें तो ठीक और मायावती नहीं बोले किसी कारण से तो भी मैं बोलूँगा। तो भी बोलूँगा। मुझे माया शुर में तो सरकार शपत घ्रण से पहले ही हो जाना चाहिए था कि सरकार एक सुर में बोलेगी 15 मार्श शाम 4 वजे से। वो नहीं हो रहा एक सुर में नहीं बोल रही जितने चेहरे उतनी आवाज। क्या कुछ कंट्फ्यूजन की सिती है। अमर सिंग जो आरोप लगाते ह जगमगाता होना चाहिए वो धूमिल नजर क्यों आ रहा है आरोप क्यों लग रहे हैं। दस महिनों में जो सरकार का इकबाल दिखना चाहिए, सरकार का जलवा दिखना चाहिए, जो क्रेडिबिलटी दिखने ही चाहिए, वो नहीं दिख रही है। क्यों आए साga चाहिए क्यों STUDुन है। करेडिविल्टी का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता इसनाथ कि दिखाने का इन लोगों ने कोई प्रयत्न ही नहीं किया है एक बार अखिले स्यादों से लोगों को उमीद जगी थी इसी आधार पर लोगों ने ओड दिया था जैसा कि अग्नियोति जी ने कहा है लेकिन आज इस्तिती ये हो चुकी है अखिले स्यादों पूरी तोर पर उसी तरह से फ्लाफ हो चुके हैं जैसे पिछली बार मायावती जी अपने अपराधी कर्ड के अधार पर और भरसाचार के अधार पर थी तो आज इस्तिती पूरी ऐसी हो चुकी है कि अखिले स्यादों भी पूरी तोर पर फ्लाफ हो चुके हैं मायोती के आरोप सही है लेकिन वही आरोप पिछली बार मुलायम सिंग जी के लोग लगा रहे थे अखिले सियादो जी तब उसी स्थिती में लगा रहे हैं अब तक मेरी आवाद अब तक पहुंच रही होगी मैं जिर भी जाना चाहता हूँ कि इस गफलत का सुलूशन क्या है बीएसपी आरोप लगाए सपा पर सपा आरोप लगाए बसपा पर जब आप इन दोनों पार्टियों में तब कमोवेश आप भी एक काम किया करते रहे होंगे मुझे नहीं पता करते थे कि नहीं करते थे मैं आपके बहुत सुल्जा हुआ और विद्वान पढ़ा लिखा न पर्टियों बर्दाश नहीं करती हैं यहां पर इनका रवईया यह है कि हम आए हैं तो यह हमारे भाई ने कहा था कि हमें पार्किंग का ठेका मिल गया आप जो मर्दी करें जहां जाए पार्किंग कराएं इन्हें इससे मतलब नहीं होता कि अच्छा कौन पी पार्टी अच पड़ जब अखलेश यादव ने बगई ने डीपी यादव को के खिराब बोलें यह था बनियानी बात बदलाव के उत्रपρदेश में मेरे जैसे लोगग अखलेश यादव के साथ आए थैं यह सोचके के बदलाव होगा उत्रपरदेश में बदलाव के बगएर हम कुछ सुन लेए आप, आप मेरी बात सुनिये, सवाल पूछ रहे तो बात पूछी सुनिये, कि वो करांती उत्तर परदेश की जनता को निकलना पड़ेगा सड़कों के उपर, मुझे उत्तर परदेश की राजनेतिक महौल में नजर नहीं आता कि बदलाओ आएगा, जब तक लाकों लोग हैं, वो आगे हैं नूटने खाने के लिए, उस अखलेश बिचारा जो है, वो काम नहीं कर पा रहा है, उसकी बात नहीं चल रही है, तो आपके इसाब से कौन सी पार्टी सबसे बहता है, जिल्ली नाज रेट के खिलाफ पहले नहीं हो रहे थे, पार्टी इस वक कोई बेतर नहीं उत्तर परदेश के अंदर, कांग्रेस की कोई हालत नहीं खड़े होने की, भाजपा की हालत भी खराब है, भाजपा के वाज़ लिडर्श बादी यह बस्पा, लेकि इन दोनों का हाल यह है, कि ये दोनों, उत्तर परदेश का मुझे भईश्य बहुत अंधेरे में नदर आ रहा है फिलाल, जब तक उत्तर परदेश का मेरा, मैंने शुरू में कहा था कि उत्तर परदेश को बाटना पड़ेगा, एड्मिस्ट्रेटिवली इंपॉसिबल है, उत्तर परदेश को चलाना, जब तक आप उसको बाटेंगे नहीं तीन चार्ट टुडों में, उत्तर परदेश में एड्मिस्ट्रेटिव चेंज नहीं आएगी, वहाँ पे गवर्नेंस में चेंज चाहिए, वहाँ पे जवाब दही चाहिए, वहाँ पे उपर से जो फैसले होते हैं, उनको नीचे कैसे लागू किया जाए, वो चाहिए, आईए सबस्वरों पर लगाम यह साही करने की चमता ना तो अखलेश जादव में हैं, ना उनके चाचाओं में हैं, और ना मुलाहिम सिंगी में हाज, और नतीजा यह है को उत्तर परदेश बिल्कुल तेजी से बरबादी की दरत जा रहा है, पार्टी भी 4-5 हिस्सों बटी हुई है, सरकार भी 4-5 हिस्स अंदर की पूरी जानकारी आप दे रहे हैं, डेकिं बड़ा स्वाल है कि सलूशन क्या है, मेरे भाई उत्तर पर्देश का बच्चा बच्चा जानता है या अगर आपको नहीं मालूम था तो मैं हरान हूँ मैं तो सॉलूशन ना मिलने से हरान हूँ मैं तो सॉलूशन ना मिलने से हरान हूँ प्रावलम बताना तो बहुत आसान है मेरे अजीज मेरे अजीज सॉलूशन इतने बड़े मसाल के ऐसे सॉलूशन नहीं होते कि चैनल के उपर उनका ये लो जेब में से निकाल के सुलूशन के राम असरे कुछवास साथ आप समाजवादी पार्टी के राश्ट्री महासचिव हैं मुलायम सेंगी कोर्टीम के मेंब लगाए उनमें हकीकत है लेकिन जब बहेंजी सत्ता में थी तब सपाई यह आरूप लगाती थी यानि प्रदेश का भगवान मालिक है खुदा मालिक है अधिल जी जैसा यह इनकी अपने मन की सोच है जैसा बता रहे हैं समाजवादी खंड खंड बढ़ गई है यह आरोग तो निराधार है यह ठीक नहीं है समाजवादी एक है और जिसके नेता मानी मुलायम सिंह यादो है तो प्रिमो वही एक समाजवादी है कोई और दूसरा समाजवादी ने बढ़ गया ने मायवादी